जरा देखिए क्वेश्चन दिया गया अलेवन नंबर, क्या tan C is equals to one upon three. देखिए अगर टेन सी इक्वल्स टू एक बटे तीन है, इसका मतलब क्या है, सबसे पहले हम लोग ये बना लें ये, ओके, ये करके देखो, ओके। अगर टेन सी बना लिया, अगर ट्रायंगल पे बात हो गई तो ट्रायंगल में टेन सी है ये, तो इसका मतलब क्या है, ये सी है, इसे हम कोई भी नाम दे देते बी और इसे ए, राइट। अगर ए बी सी ट्रायंगल हो गया, इसमें समकोण क्या है, एंगल बी दे दिया, ओके, 90 डिग्री है। अगर इसमें लंब ये देखें, आधार ये है और ये कर्ण आपका है, इसका मतलब है टेन सी इक्वल्स टू होता है लंब बटे आधार, मतलब ये वन हो गया और ये एक से क्या मान लिया, थ्री मान लिया, राइट। अब क्या लिखोगे, समकोण त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, अगर पाइथागोरस प्रमेय से देखोगे क्या लिखोगे, कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। कर्ण कितना है पता नहीं है, आधार कितना है तीन, तीन का स्क्वायर प्लस लंब कितना है एक, ओके। तो तीन रखे नौ, नौ और एक दस बराबर दस, ये कर्ण स्क्वायर बराबर है, इसका मतलब है कर्ण बराबर आएगा जो अंडर रूट दस आएगा, राइट। तो यहाँ पे क्या लिख लोगे, कर्ण बराबर अंडर रूट दस, ओके। अब जरा कर्ण बराबर जब अंडर रूट दस हो गया तो इसमें नेक्स्ट दोनों निकालने हैं, तो इसका मतलब क्या है, साइन ए निकालना है हमें और एक निकालना है cos A, right. Sine A equals to क्या होता है, लंब बटे कर्ण, कॉस ए बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण, ओके। तो साइन ए बराबर लंब बटे कर्ण, इसका मतलब लंब आपका एक है, कर्ण कितना है अंडर रूट टेन है, is equals to आधार कितना है तीन, कर्ण कितना है अंडर रूट टेन, ओके। और जो ये आया ये आपका क्या है, आंसर है। यहाँ पे क्या लिख लोगे, आंसर, ओके। आगे देखिए ट्वेल्व नंबर।